अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे RasmalaiRasmalai. इसके लिए एक लीटर दूध जो है वो हमारा फट गया था तो इसको हम बेकार नहीं करेंगे, इससे हम इसकी RasmalaiRasmalai बनाएँगे। इसका जो है पानी हम अलग करेंगे। यहाँ पे रुमाल लिया हुआ है, साफ़ धो के लिया हुआ है, नीचे एक बर्तन रखा हुआ है, इसकी मदद से हम इसका पानी अलग करेंगे। इसमें जो है पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। मैंने इसी तरीके से और एक रेसिपी डाली हुई है, वो भी बहुत अच्छी है RasmalaiRasmalai की, थोड़ी अलग है वो। देखो इस तरीके से हमको पानी निकालना है इसका, एकदम निचोड़ के। और इसे अभी हम एक घंटे के लिए बांध के रख देंगे ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाएगा। यहाँ पे एक घंटा हो गया है, इसका पानी निकल गया है। देखो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं, एकदम सूखी हो गई है। अभी इसको हम हाथों की मदद से अच्छे से मसलेंगे। इस तरीके से करना है हमको। हम पाँच मिनट तक करेंगे इसको। इसके बाद इसमें हम वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। यहाँ पे एक लीटर दूध लिया हुआ है, इसे गर्म होने के लिए रखा हुआ है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम दस मिनट तक करते रहेंगे कंटिन्यू। तो हमारी RasmalaiRasmalai जो है बहुत अच्छी बनेगी। देखो इस तरीके से करते रहना हमको। टोटल पंद्रह मिनट तक करना है। इसमें यहाँ पे उबाल आ गया है दूध में। इसमें अभी हम टेस्ट के अकॉर्डिंग शक्कर डालेंगे, इसे भी मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर ली हुई है। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए और इसको डालते वक्त हम दूध को हिलाते रहेंगे ना तो इसमें लम्स आ जाएँगे। और यहाँ पे हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। येलो रहता है तो बहुत अच्छा दिखता है इसका कलर RasmalaiRasmalai का। यहाँ पे हमने ड्राई फ्रूट लिया हुआ है, बादाम और किशमिश। आप अपने पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट हम गार्निश के लिए रखेंगे। एक यहाँ पे हमने डेढ़ ग्लास पानी लिया हुआ है और पौना ग्लास शक्कर ली हुई है। इसका हम शीरा तैयार करेंगे। हमको गाढ़ा नहीं करना है, सिर्फ इसमें मेल्ट हो जाएंगी। और इसमें हमने तीन इलायची डाली हुई है शीरे में। देखो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पे दस मिनट तक हमने इसको अच्छे से मिक्स किया हुआ है। इसके भी हम मीडियम साइज़ के पेड़े तैयार करेंगे। इसमें क्रैक नहीं आना चाहिए। इस तरीके से हम बनाएंगे। यहाँ पे हमने कुछ छोटे और कुछ बड़े बनाए हुए। ये भी पकना स्टार्ट हो गया अच्छे से। हम इसमें एक एक करके डालेंगे और कम आंच पे रखेंगे हम, फास्ट नहीं रखना है अभी हमको। यहाँ पे सब डाल के रेडी हो गए। अभी इसे हम ढक के दस मिनट तक रखेंगे तो ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। हमारे यहाँ पे ये भी पक के तैयार हो गया है। इसे हमने दस मिनट तक पकाया हुआ है, उसे हम बंद करेंगे। यहाँ पे इसको भी दस मिनट हो गए। अभी इसे भी हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। दोनों चीज़ें अच्छे से ठंडी होना चाहिए। देखो ये भी रबड़ी भी हमारी अच्छे से ठंडी हो गई है। अभी हम बर्तन में डालेंगे।
इस तरीके से इसके अंदर जो पानी रहेगा ये निकालेंगे हम और एक एक करके हम इसमें डालेंगे। हमने थोड़ी सी रबड़ी बाहर रखी हुई है अलग से, अब इसे हम ऊपर से डालेंगे और गार्निश के लिए हम बादाम डालेंगे। देखो कितने अच्छे से तैयार हो गए, खाने में बहुत टेस्टी है। आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.